नमस्कार दोस्तों स्वागताव सुभिक का आपके अपने यूटूब चेनल एक्जाम स्टूडियो पे दोस्तों आज हम इस वीडियो में सस्वी मिनिस्ट्रिल के लिए महतो पुरुन क्यूशन और उसके आंस्वर इस वीडियो में हम यहाँ पर लेकर आए हैं तो दोस्तों वीडियो के साथ अंधतक बने रहे तथा परते क्यूशन का आंसवर देने की कोसिस करना तो दोस्तों परते क्यूशन का आंसवर सोचने के लिए आपको 4-5 सेगिन का समय दिया जाएगा और comment box में comment करके बताना कि आपके 20 में से कितने question सही होते है पहला question है भारतिय संसद में वीतिय बजट कोन प्रस्तूत करता है तो 4 option आपके सामने है जल्दी से बताएं का answer क्या होगा तो इसका जो सही answer है वो है यहाँ पर C वीत मंत्री भारतिय संसद में वीतिय बजट प्रस्तूत करता है C option यहाँ पर सही है हम आपको बता दे कि अनुचेद 112 के तहत परतेक वर्स के अंत में वीत मंत्री वार्सिक वीतिय विवरन प्रस्तूत करता है तो आपसे exam में यह भी पूचा जा सकता है कि कौन से अनुचेद के तहत वीत मंत्री वीतिय बजट प्रस्तूत करता है तो कौन सा अनुचेद होगा यहाँ पर 112 तो आपको हर question के अंदर एक दो question और बताए जाएंगे अगला question है ग्रिन हाउस प्रभाव में कोन सी गेश सरवादिक भाग लेती है चार option आपके सामने है तो इसका जो सही answer है वो है A पानी की वास्प यहाँ पर वास्प आएगा पानी की वास्प इसका सही answer है और इसका करम जो होता है ग्रिन हाउस प्रभाव का सरवादिक भाग लेने का तो वैसे तो सरवादिक होता है CO2 और फिर CO फिर CH4 आप यह भी लिख लीजे यह भी एकजाम में पूछा जाता है तता CFC, chlorofluorocarbon यह इस टाइप से आता है लेकिन जो पानी की वास्प होती है वो सबसी ज़्यादा भाग लेती है अगला क्यूसर कार्बेट नेशनल पारक किस पसू की रक्षिया के लिए स्तापित किया गया था जल्दी से बताएं इसका answer तो इसका जो से answer है वो है ए बंगाल के बाग बागों के लिए कारबन नेशनल पारक किस्तापित किया गया था इसका पूरा नाम क्या है जिम कारबेट राश्ट्रिय पारक तो यह कहां पर इस्तित है यह भी पूछा जाता है एक्जाम में तो यह उत्त्रा खंड में स्तित है तता इसका पुराना नाम भी एक्जाम में पूछा जाता है तो पुराना नाम क्या है इसका हेली नेशनल पारक और एक और क्यूशन पूछा जाता है कि यह स्थापना कभू इतिसकी 1935 में और एक चीज और बता देते हैं कि बाग की सर्वा तो चार उप्सन आपके सामने हैं तो कौन सा राजे चतिस गड़ के साथ अपनी सीमा का साजा नहीं करता है तो आपका जो सही आंसर है वो है यहाँ पर आंदर परदेश चतिस गड़ के साथ अपनी सीमा का साजा नहीं करता है कौन कौन से राजे साजा करते हैं उडिशा, जारकर्ण, महरास्ट्र और एको राजे है तेलंगाना ये चार राजे 36 गड़ के साथ अपनी सीमा साजा करते हैं अगला क्यूसन बारत की सबसे लंबी नदी का नाम बताईए सभी को पता है लगबग तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका बी गंगा कितने किलोमीटर है यहां बारत की 2525 किलोमीटर कितने किलोमीटर है 2525 किलोमीटर ये भी एकजाम में पूछा जा सकता है गोमुख हीमानी से निकलती है और तता कहां पर जाकर गिरती है बंगाल की खाड़ी में अगला क्यूसन मात्मा गांधी दुवारा भार छोड़ो आंदोलन का प्रारम किस वर्स किया गया था बताईए तो इसका जो सही आंसर है वह बी 1942 में ये भी बहुत बार एक्जाम्स में क्यूशन पूछा जाता है अगला क्यूशन बोतिक सास्तर में नोबल पुरुशकार जीतने वाले पर्तम भारती वेक्ति का नाम बताईए तो ये भी एक्जाम्स की दरश्टे से बहुत महत्वपूण क्यूशन है तो आपका आंसर बिलकुल सही है D. C. V. रमन अगला क्यूशन किस भोतिक मातरा का सीमेंस में मापन किया जाता है चल्दी से बटाई इसका सही आंसर तो इसका जोवब आपका सही आंसर है वो है यहाँ पर B. विदुत चालकता का अगला क्यूशन सम्वेग परिवर्तन की दर क्या कहलाती है तो इसका जो सही आंसर है आपका वो है C. बल अगला क्यूशन अगले क्यूशन पर चलने से पहले मापको फिर से बता देता हूँ कि अगर आप चेनल पर पहली बार आए हैं पहली बार हमारा वीडियो यहाँ पर देख रहे हैं तो एकजाम स्टूडियो के सामने रेड गलर में सब्सक्राइब का बटन है यहाँ पर क्लिक करके चनल को सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि SSB के विशय में बहुत सारी वीडियो जिस पर पहले भी आती रहे हैं और आगे भी आती रहेंगी ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे अगला क्यूशन है सीतल महाजन किस खेल के साथ जुड़ी हुई है इस परकार के क्यूशन बहुत सारे एकजाम से पूछे जाते हैं खिलाडियों के नाम दिये जाते हैं पूछ जाते हैं किस खेल से जुड़ी हुई है तो इसका जो सही आंसर है वह है आपका A इसका इडाइविंग से तो आप अच्छे से इन चीजों को देखा करें क्योंकि एक्जांस में काफी कुशन इन पर बनते हैं अगला कुशन ए सूटेबल बोई पुस्तक के लेखक कौन है तो इसका जो सही आपका आंसर है वह है A विक्रम सेट अगला कुशन निमिल लिखित में से हीमोफीलिया का लक्षन कौन सा है मोक टेस्ट का आपको फाइदा यह मिलता है कि हर एक सबजेक्ट से आपको मोक टेस्ट भी कुशन देखने को मिलेंगे तता आपका हर एक सबजेक्ट का रिविजन यहाँ पर होता रहता है जैसे आप यहाँ पर बायो के, फिजिक्स के, इतियास के और सवीधान के, एकोनोमिक्स के सभी कुशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे तो इसका जो सही आंसर है, वो है रक्त का थक्का नहीं जमता है और हीमोफीलिया जो है वो किस परकार का रोग है यह एक आनुवानसिक रोग है अगला क्यूसन निमली कित्मे से किसका घनत्व सर्वाधीक होता है तो आपकी सामने चार उपसन है तो बताइए सर्वाधी घनत्व किसका होता है तो आपका जो सही आंसर है वो है A, पानी का अगला क्यूसन सबसे गरम ग्रह का नाम बताइए तो इसका जो सही आंसर आपका वो है यहाँ पर B शुक्र अगला कुशन हमारे राष्टी धवजवे इस्ति चक्र किस बात का परति निदित्व करता है बहुत अच्छा कुशन है तो आपका जो सयांसर है यहाँ पर वो है B सत्ते का अगला कुशन राज्य सबा में अधिक्तम सदस्यों की संख्या कितनी होती है तो राज्य सबा में सबसे अधिक्तम जो संख्या हो सकती है वो होती है 250 अधिक्तम हो सकती है वरतमान में कितनी है 245 ठीक है अनुचेद 80 के तहत कितनी हो सकती है 250 हो सकती अधिक्तम राज्य सवा में सदस्यों की संख्या और अभी कितनी है वर्तमान में 245 अगला क्यूसन यदि एक गेंद उपर फेकी जाती है तो निमिल लिकित में से क्या परिवर्तित नहीं होता है बताईए इसका सही आंसर क्या होगा तो इसका जो सही आंसर है वो है A तवरन अगला क्यूसन बर्मान के अधियन को नाम से जाना जाता है तो बर्मान के अधियन को किस नाम से जाना जाता है तो इसका जो सही आंसर है वो आपका A कोस्मोलोजी और बता देते हैं आपको astrology किसको बोला जाता है गरे नक्षत्र जोतिसी विज्ञान को क्या कहा जाता है astrology और सिस्मोलोजी में किसका अध्यन कहा जाता है भुकम्प का और लिम्नोलोजी में जल विज्ञान का जीलो के अध्यन को क्या कहता है लिम्नोलोजी तो चारों हमने यहाँ पर आपको बता दिये बर्मान को क्या कहा जाता है कोस्मोलोजी बर्मान के अदेन को अगला क्यूसन ओडिस्सा में विश्वय परसीद कोणांक सूर्य मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था तो आपके सामने चारों से नहीं यहाँ पर और यह कहां पर इस्थित है ओडिस्सा के सहर पुरी नामक सहर में इस्थित है यह मंदिर कौन से देवते का सूर्य देव का ठीक है यह भी एक्जाम में पूछा जाता है अगला क्यूसन नेपाली भासा मुख्य रूप से किस राजे में बॉली जाती है आज कल एक्जाम में भासा भी बहुत सारी पूछी जाती है तो इनको भी आप अच्छे से एक नजर इन पर भी देखना नेपाली भासा मुख्य रूप से किस राजे में बॉली जाती है तो इसका जो सही आंसर है वो है सिक्किम, इसका सही आंसर है तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें कि कितने क्युशन आपके सही हुए है और वीडियो अच्छा लगता है लो लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों से सेर करें ताकि वो भी इनका फाइदा उठा सके तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ नए क्यूशन के साथ धन्यवाद